स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि मन में हम किस तरीके से रिसार्च कर सकते हैं बेसिकली हम अज तीन टॉपिक्स कवर करने वाले हैं पहला वाट टू रिसार्च इन मन दूसरा हाउ तूर तीसरा हम उस रिसार्च को कैसे अपने काम में यूटिलाइस कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं और लास्ट में मैं एक बोनस टिप भी देने वाला हूँ कि हम और एक कंट्री एसार्च करते हुए उस टॉपिक पर मतलब जो प्रॉब्लेम दिया गया है क्योंकि यह कांफ्रेंस होता है सलूसर निकलने के लिए हम तो पहला है context oriented research करनी है कि जो topic दिया गया, उसका background क्या है वो topic किस बार में है हमें topic के बार में अच्छे से जान ला है दूसरा, हमें solution research करनी है कि उस particular topic में क्या-क्य solution निकल सकते हैं और आपके दिमाग से भी solution निकले, तो आप खुद का solution भी suggest कर सकते हैं, या फिर इंटरनेट में past solutions देखके भी आप सहच कर सकते हैं, तिसरा, हमें countries के बार में research करनी है कि हमारे countries का, हमें आसपास के allies का, उस topic पर क्या लेना देना है वो topic, हमारे country और दूसरे country से किस तरीके से impact करती है उस topic का, world के future के साथ क्या लेना देना है हमें इन सब को ध्यान में रखते हुए research करनी है और foreign policies must you must know your country's foreign policies आपको अपने country का foreign policies पता होना चाहिए तो foreign policies में भी अपने country के बारे में क्या क्या research करना है, ये भी हम बीच बीच में बताते रहेंगे, इसलिए वीडियो को कहीं भी skip मत किजिएगा तब context पर आते हैं, कि topic के context पर हमें क्या के research करनी है तो हमें research करनी है, उस topic का recent history क्या है, मतलब global warming topic है, तो recently global warming से क्या के impact हो रहा है कौन कौन से countries impact हो रहा है उसका ultimate result क्या है past में क्या क्या solution निकले गया थे किन factors की बाएश से global warming इतना बढ़ गया है, यह हमें discuss करनी है फिर हमें stakeholders के बाड़े में भी discuss करना है, कि उस topic का किन देशों में maximum impact हो रहा है कौन कौन से countries maximum contribute करना है उस problem के लिए, यह सब भी हमें discuss करनी है, तीसरा trends, उस topic पर क्या कर trend है अलब हो सकता है कि कोई अचानक से कोई incident हो गया हो मतलब मानली जी कि अप UNSCR United Nations High Commissioner of Refugees में है और आपमें topic दिया गया है कि refugees condition को कैसे improve करे तो अब उसमें भी कुछ recent trends आ जाते है तो अचानक refugee में कहीं पर क्रासिस हो गया अचानक से कहीं पर attack हो गया अचानक से कहीं पर बहुत से refugees को एकसाद मार दिया गया तो अचानक में trend में क्या क्या है ये भी हमें discuss करनी है और साथ ही हमें उसे current events, location और फिर reasoning पर भी research करनी है कि कौन कौन से location यानि countries में maximum impact हो रहा है कौन कौन से current events हो रहा है उस topic पर topic को discuss करनी है reasoning क्या, इसका background क्या है हमें इन सब पर discuss करनी है हमें context का एक overview चाहिए कि हम क्या discuss कर रहे है हमें ये पता होना चाहिए, हमारा goal clear रहना चाहिए कि हम क्यों discuss कर रहे है this is the why, why we are discussing this is the most important question you should have a clear idea about it कि तुमारे committee का एक goal है कि तुम्हें इस problem का solution निकलना है तो उसके लिए तुम्हें problem को अच्छी तरह से समझना होगा इसलिए तुम्हें topic और उसके background की अच्छी समझ होने चाहिए अब दूसरा आता है solution कि solution कैसे निकले solution निकलने के लिए हम past solution देख सकते हैं कि पहले कि आगा solution निकाले कैते हैं उनका कितना impact हुआ दूसरा हम दे सकते हैं कि जातर countries जिसमें वह problem नहीं है वह कौन से methodologies को adopt करते हैं तो तीसरा हम खुद से कोई proposal दा सकते हैं कि यह problem है मेरे दिमाग से है कि यह solution निकल सकता है तो मैंने वह propose कर दिया तो अपने proposals रख सकते हैं माली जी 5 solution अपने इंटरेंट में सर्च किया कि advanced countries में जिनमें यह problem नहीं है उन्हें यह techniques apply होती है तो 5 अपने वह से solution निकला फिर 2 अपने दिमाग से innovative solution निकला कि यह भी हो सकता है यह भी किया जा सकता है यह अपने अपने दिमाग से निकला चौता जो आपको ध्यान में रखने चाहिए वो आपके country के capacity कितना है जैसे कि आप देने suggest किया कि इतना fundraiser निकला जा सकता है जिसमें हमारे country इतनी contribute कर सकते है लेकिन वो आप government के order के मेरा नहीं कर सकते है और दूसरा वर आपके country इतना rich नहीं है तो वो suggest नहीं कर सकते कि fundraise में हमारे country इतना contribute करने वाली है तो उन बातों को आपको ध्यान में रखना होता है कि आपके country की capacity कितनी है आपके country ने इस topic पर पहले कितना काम किया है कितना help किया है यह सब भी आपको ध्यान में रखनी है आपको research के बात एक link बनाना पड़ता है कि हम इस topic का इस topic के सथ impact है तो आप moderate caucus में वो topic आ गया तो हम उस topic कर भी discuss करेंगे sub topic पर तो आपको sub topic पर भी ध्यान में रखनी है कि हमें sub topic discuss करना होगा हमें पूरा एक solution oriented approach लेकर चलना है solution oriented approach के लिए हमें उसको side wings को भी research करना पड़ता है इसलिए side wings पर भी research करना ज़रूरी है और मन के समय में ऐसा कोई नहीं कि आपको सब कोई याद करना है आप देखकर भी बोल सकते हैं इसलिए जब भी कोई नया topic arise होगा तब जल्दी से आप उस topic को देख सकते हैं internet से internet and google there are the wonderful sources of research तो उसका use कीजिए जब भी कोई speech में समझेए किसने कोई गलत information दे दिए आपको लगता है माल लिए किसने का कि इस country से इतना percentage of carbon dioxide emission होता है तो अपने हम foreign point of information रेस करके उसको criticize कर सकते हैं इसलिए आपको alert रहना है Google और Wikipedia का इस्तमाल करके उस topic पर research कीजिए जितने होसे को उतना articles परिए लेकिन सारे articles एकदम ध्यान से नहीं परना है जिसमें कोई information नहीं है जहां पर आपको लगता है कि आपको ज्यादा पढ़ने की ज़रूरत है उस topic को जान ले के लिए बहुत ज़़़ए information है बहुत ज़़़ए काम की information है तो वहां पर उसको ध्यान से पढ़िए जहां पर आपको लगता है आपको सिर्फ एक पॉइंट या फी दो पॉइंट की ज़रूरत है उस पुरे आर्टिकल में से जल्दी से speed read कीजिए और वह अपना point निकालके एक point बना लीजिए इससे आपका time भी बचेगा आप ज्यादा अच्छी तरीके से effective तरीके से अपने research कर पाएंगे मतलब आपको topic के understanding पर ध्यान देनी है सिर्फ याद कर नहीं करना है आपको उस topic को समझना है उस topic को solution oriented एक approach रखनी है कि मुझे से solution निकलना है तो वो याद करने से नहीं होगा वो आपको अच्छा से topic को समझना पड़ेगा topic का क्या solution हो सकते हैं इस तरीके से आपको research करनी है मन का research academic की research से अलग होती है यहाँ पर आपको पूरा आपका solution oriented approach रहना चाहिए जितने आपको लगी कि आपको काम के sources हैं उन points को input कीजिए जितने आपको लगी कि unuseful sources है उनको reject कीजिए तो जितना होसा कि उतना dot point summaries बनाते रही है और बाद में आप उस point को separate कर सकते हैं और आपको वह ज़रूरी ही लगे तो तो अब हम देखते हैं कि हमने country के ऊपर कैसे research करें क्योंकि मन के पूरे session में अपको दो वर्ट को खास ध्यान में रखनी है foreign policies अब आप foreign policies पर ध्यान रही ही रखेंगे तब कि Marx दिडर्ट होंगे इसलिए हमें foreign policies पर खास ध्यान रखनी है जाद तर लोग का chance यहीं करता है और फिर अमेरिका जासे देशों में हर जगा अलग अलग foreign policies होती है जैसे अमेरिका के लिए Middle East में अलग foreign policies है दूसरे साइड में अलग policies है इसलिए बहुत ज़़दा confusion है यह इंडिया का बहुत ही strict foreign policy है कि वो जाद तर दूसरे देशों के साथ खुद से लखरा नहीं करता है इसलिए आपको अपने देश का foreign policies क्या है आपके देश का friendly nations क्या है आपके geopolitical analysis, आपके democracy, आपके bureaucracy इन सबको आपको अच्छे से समझना है इन सबको आपको अच्छी पकड होनी चाहिए और आपने country के ऊपर research कैसे करें तो country के ऊपर research करने के लिए आप sphere technique का use कर सकते है हम इसे sphere technique बोलता है क्योंकि ये wheel की तरह है तो sphere का full form क्या है speech, programs, events, agreements, reports speech आपके country ने उस recent topic पर क्या का speech दिया है क्या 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 tweet किया है क्या की information दिया है उस topic पर country उस topic कैसे काम करना चाहती है प्राइम मिनिस्टर ने उस टॉपिक पर कुछ इंफर्मेशन दिया है क्या कुछ इवेंट हुआ है क्या यह सब आपको ध्यान में रखनी है यह सब आपको रिसर्च करनी है दूसरा प्रोग्राम्स प्रोग्राम लॉंच किया है उसका इंपक्ट कैसे पढ़ रहा है उस दूसरा जियोपरेटिकल अनाइसे के साथ यह सब आपको ध्यान में रखनी है तीसरा कोई रिसेंट मैजर इवेंट हुआ है क्या आपके कंट्री में उस टॉपिक के लूपर अब ग्लोबल वर्मिंग है तो एक ग्लोबल वर्मिंग के रिटेट कोई प्रोग्राम को भी करनी है चौथा अग्रीमेंट क्या आपके कंट्री ने किसी दूसरे देश के साथ कोई अग्रीमेंट साइन किया है कि दो देश मिलकर इस तरीके से आप अपने प्रोब्लेम को सॉल्फ करेंगे क्या आपको ऐसा कोई अग्रीमेंट सॉल्फ हुआ है क्या पांचवा रिपोर कि हड नेशन के दे रिपॉर्ट समिक्राना परता है तो आपके रिपोर्ट क्या है पूर्ख से प्रफब्लेम को लेकर कोई रिपोर्ट गाया है पर भी ध्यान राकिन है और आपके देश का कॉर्ण कों से देशों के साथ अच्छा Rele proportion है उन सब पर भी आपको ध्यार में रखने है कि हो सकता है कोई देश आपके देश का दुश्मन हो फिर अगर आप युनाइटेड नेशन में उस देश के साथ जाद सपोर्ट करेंगे या फिर आपके देश ने कोईए क्सिस एक कंट्री के किसे एक पर्टी पर कोई क्रिटिस किया तो प्हिर आक उसको सब्सक्राइब कर सकते तो यह होगा कि आपने गवर्मेंट को व altijd कर रहे हैं एप यह बात नहीं कर सकते और सोचे कि हमेन कोई कोई जम्रा हुआ है वह आं पर कोई आ भाग लग गई है कोई blast हुआ है फिर people government को response करें कि government ने वो चीज fuel tankers को ठीक से manipulate नहीं किया था यह government को responsibility कर रहे है तो फिर आपका देश United Kingdom है आपके देश के government ने उसको criticize किया है यमेन को criticize किया है कि क्यों तुमने यह सब नहीं किया काम ठीक से नहीं किया गवर्मेंट को ज्यादा responsible होना चाहिए, यह criticism किया है, फिर आपके United Nations में वो topic raised हुआ है, तो वहाँ पर अगर आप कहेंगे, कि गवर्मेंट की गलती नहीं है, यह सब आम लोग की गलती की वहाँ से हुआ था, यह जातर वून रिपोर्ट में भी तो ऐसा बताया गया है, तो आप उसको support करेंगे, तो आप government के against जाना हुआ, लेकिन आप अपने government के against नहीं जा सकते, this is the thing, this is the thing you should remember, कि आप अपने country को represent कर रहे हैं, तो you should have a complete grip of your country, आपके country के सारे information, आपके fingertips में होनी चाहिए, वो आपके पुरे रगों में दोरना चाहिए, यह आपके country में क्या चल solutions research करनी है, तीसरा में अपने country के बार में research करनी है, अब देखते हैं कि हम उस research का कैसे use कर सकते हैं, तो always seek for a proactive use of that research, अपने research का actively use कीजिए, कि यह नहीं कि एकदम point wise अपने summarize माला लिया, पूरे एकदम point wise आप बोले जा रहे हैं, एक speech खता हूँ, आप फिर दूसरा speech में आप इसके वाद से यह ओड़ा है, इसके वाद से यह ओड़ा है, तो उस चीज के आपको visualization होना चाहिए, आपको interest होना चाहिए, पर understanding होना चाहिए, तो आप अपने research का proactive use कर पाएंगे, समझो किसमें अपना राई दिया, तो उसने क्या खा, उस हिसाब से अपने research के कौन से point उस पाइंट को validate करता है, या फिर उस point को discuss करता है, फिर आपने वहाँ से उठा कर वो point क्या, फिर इस तरह करके अपने research का proactive use करना है, और आपको एक overall strategy बनाना है, गेम प्लेन बनाना है, कि हम किस तरीके से उस topic को deal करने वाले है, आप किस तरीके से उस topic पर अपना viewpoint रखने वाल बनाना है, इससे solutions दीजिए, context दीजिए, पूरा एकदम impact बनाने की कोशिश कीजिए, आप rhetoric questions पूछ सकते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा, बहुत साई stories और poems में, authors और poets एक rhetoric questions से अपना leg start करते हैं, तो rhetoric questions attention बिल्ड करता है, तो आपने sketch first में, एक question कर सकते हैं, एक general question, तो उससे impact अच्छा पड़ेगा, आपको अपने impact बनाना है, आपको उस game plan पर focus करना है, और अपना पहला speech जरूर लिख कर जाए, और आप beginner है, तो आपको हमेशे अपना पहला speech लिखा हुआ आपना चाहिए, कि हमें कोई भी गलती नहीं करनी है, first impression is the last impression, हमें अपने तयार रह and you want the committee to solve the problem as soon as possible, तो पुरा एक strategy के लिए एक game plan बना कर चलिए, जितना हो सा कि उतना efficiently research कीजिए, and money is all about research, जितना आप research करेंगे, जितना आप अपने understanding create करेंगे, उतना ज्यादा बहतर तरीके सा बोल पाएंगे, अब जितना ज्यादा अच्छा content होगा आपके speech में, उतना ज efficiently research कीजिए, और फिर उस points को deliver कीजिए, एक game plan बनाए, एक strategy बनाए, उस strategy के accounting चलिए, जो लोग beginners है, वो लोग को मन का process समझने में ही time लगता है, so take your time, don't get nervous, कि लोग तुम्हें खा नहीं जाएंगे अगर तुम गलत बोलोगे तो, लोग तुम्हें साड़ा लग नहीं कर दे कि जितने लोग advanced manners आयो है, हमें उनसे सीखना है, कि वो कैसे बोल रहे है, वो कौन सा technique यूज कर रहे है, वो कैसे strategically present कर रहे है, हमें उन सब पर भी ध्यान रखना है, कि हमारा objective सीर्फ जीतना नहीं होना चाहिए, हमारा objective सीखना होना चाहिए, कि मैं सीखना है, पर हमें वो सबसे सीखना है, चाहिए मन का चीफ हो, चाहिए दूसरे कोई manners हो, चाहिए आप से भी beginners manners हो, या फिर आप से advanced manners हो, आप कोई सबसे सीखना है, आप जितना सीखते हैं, आप उतना खुद का बहतर बनाते हैं, इसलिए focus on learning, not on winning anything, और आप जितना ज़्यादा research करेंगे, context, solutions, अपने countries, जितना ज़्यादा research करते जाएंगे, आप उतना ही अच्छा बैते जाएंगे, अगर आपका फिर भी कोई doubt है, तो आप comment कर सकते हैं, आप मेरी Instagram से connect कर सकते हैं, link description में होगा, और जैसे कि मैंने कहा था, मैं एक bonus tip दूँँगा, तो आपको screen में, कुछ sample keywords का example दिख कि आप अपने आने वाले मन से कुछ ना कुछ जरूर सिखेंगे, जापके पूरे life आपको याद रहेगी, सब बिल्कुल भी nervous नहीं हो ना, do your homework, be confident, focus on learning, और तुम मचा दोगे, all the very best for your mind, just smash it, मचा दो कर दो